नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। और Uddhav Thackeray से भारत की जनता बेसब्री से सवाल पूछ रही है और सवाल ये पूछ रही है कि आखिर वो बता दें उसका नाम जो सुशांत के कातिल है, आखिर कहाँ छुपा रखा है और कौन है। तो Uddhav Thackeray से रोज ये ट्रेंड किया जाता है और सवाल पूछा जाता है भारत की जनता के द्वारा। लेकिन इसी के साथ एक चीज और निकल के आई कि Uddhav Thackeray थोड़े से दुखी हो गए। और दुखी किस चीज में हो गए कि daya nayak एक एनकाउंटर स्पेशलिस्ट जो ATS के अंदर अंदर था और उस व्यक्ति ने अच्छा काम कर दिया। ये कैसे हो सकता है कि मुंबई के अंदर रहते हुए जहां पे महाराष्ट्र की सरकार है और उसमें शिवसेना के Uddhav Thackeray चीफ मिनिस्टर है और वहां पे अच्छा काम कर दे पुलिस, सॉरी, ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और ऐसा ही होता है कि daya nayak को ट्रांसफर कर दिया जाता है, उनको उठा के फेंक दिया जाता है। क्या है पूरा मामला, पहले समझो daya nayak कौन है। तो daya nayak वो व्यक्ति हैं जिन्होंने Sachin Vaze के केस में जो विनायक शिंदे आज गिरफ्तार हुए हैं, वो जो बुकी नरेश गिरफ्तार हुआ है, उसको किसने गिरफ्तार किया था? यही daya nayak ने। तो यही थे जो इस पे जांच करते हैं, इस लीड तक पहुंचते हैं कि किस तरीके से ये लोग Sachin Vaze का साथ दे रहे थे। और इवन Sachin Vaze का जो पूरा मामला है, जो एनआईए को फाइलें जांच सौंपी है कि Sachin Vaze का इस पूरे साजिश में हाथ है, उसमें ये daya nayak ही थे जिन्होंने जांच की थी। तो अब देखो समझो कि इनका ट्रांसफर बहुत क्लियरली इंडिकेट करता है कि कैसे महाराष्ट्र के अंदर गलत चीजों को बढ़ावा दिया जा रहा है और कोई बढ़िया काम कर रहा है, एनआईए की मदद कर दी तो Uddhav Thackeray को दिक्कत हो गई। मतलब ये Uddhav Thackeray है जो गलत का साथ दे रहा था। यानी कि आप सीधे समझो कि यहाँ पे बहुत बड़ा क्राइम है जिसको छुपाने के लिए चीफ मिनिस्टर खुद ये सारी चीजों में लिप्त है। तो दोस्तों daya nayak का जो ट्रांसफर किया गया ये भी अपने आप में बहुत आपको चौंका देगा। गोंदिया में इनका ट्रांसफर हुआ है और उसमें उनको क्या पद दिया है समझो। वहां पे जिला जाति प्रमाण पत्र के उपनिदेशक का पद इनको सौंपा गया, यही आपको समझ में आ जाता है इससे। तो जहां पे एक तरफ ये ATS में थे और दूसरी तरफ इनको यहां पे उठा के फेंक दिया, तो इनको सीधे साइडलाइन किया गया है कि इनको कैसे दूर किया जा सके इन चीजों से। तो यहाँ पे एक चीज बहुत क्लियरली इंडिकेट की होती है कि महाराष्ट्र सरकार पूरी अपनी पावर का उपयोग कर रही है कि कैसे ये केस ना सुलझे। अगर कोई इसमें अच्छा काम कर रहा है, इसको सुलझाने की कोशिश कर रहा है, उनका ट्रांसफर किया जा रहा है और ये दूर करने की कोशिश है कि भाई सत्य से कैसे लोग दूर हट जाए, है ना, तो वो एक्सपोज ना हो सके जो इनके गलत काम है। क्योंकि एक चीज तो हमें बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है, अनिल देशमुख का जो कनेक्शन है पूरा का पूरा ये वसूली कांड से, जो आज उनको भैया अपना पद छोड़ना पड़ा सिर्फ और सिर्फ इस वजह से क्योंकि गलत कामों में लिप्त थे। Uddhav Thackeray का वो अगला नंबर आ सकता है कि इनको भी अपना पद छोड़ना पड़ जाए, जो आज चीफ मिनिस्टर बन के बैठे, तो इनको भी ये डर सताने लगा है और ये डर अच्छा है। तो दोस्तों इस चीज को आप शेयर करो, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करो कि ये जो daya nayak का ट्रांसफर है ये अपने आप में फिशी है और फिशी चीज हमें पसंद नहीं आती। तो आप इसको शेयर कर दो सभी उन लोगों के साथ कि भैया फिशी चीज जहां पे भी दिखे उसको और शेयर कर दे, ठीक है। तो अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और आप मेरे को Facebook, Twitter, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। मेरा यूजर नेम आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। जय हिंद।